Hello everyone, welcome to Ravi Aditi classes. Friends, music field का सबसे रिस्पेक्टेड अवार्ड जो कि है grammy awards, इसके बारे में हम आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। हाल ही में इसका अनाउंसमेंट किया गया है, तो इस वीडियो में डिस्कस करेंगे हम हर एक important question related to Grammy awards two thousand twenty four. तो देखिए फ्रेंड्स, इस साल जो है ना बहुत सारे इंडियंस को भी अवार्ड दिया गया है, इसलिए ये वीडियो जो है आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से और इम्पोर्टेंट बन जाता है। तो पूरे वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे सारे क्वेश्चन सेलेक्टेड और मोस्ट इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहने वाला है। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। पहले समझते हैं grammy awards होता क्या है। देखिए friends, the Grammy awards two thousand twenty four जो कि वर्ल्ड का मोस्ट रिस्पेक्टेड म्यूजिक awards है, इसको हाल ही में अनाउंस किया गया है और इस साल grammy awards में इंडिया का एक बिग विन रहा है। ओके, देखिए यहाँ पे इंडिया का जो फ्यूजन बैंड है शक्ति, इसको दिया गया है बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक एल्बम। और फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में कोई ना कोई एग्जाम में डेफिनेटली देखा जाएगा, ठीक है। चलिए अगला पॉइंट देखिए, सिक्सटी सिक्स grammy awards. यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि इसका एडिशन कौन सा है, तो इसका ये सिक्सटी सिक्स एडिशन रहा है। इसको कहाँ पे कंडक्ट किया गया? लॉस एंजलिस कैलिफोर्निया में, राइट। चलिए आगे बढ़ेंगे फ्रेंड्स, और देखिए सेम चीज़ यहाँ पे हिंदी में है। आगे बढ़ते हैं, देखिए बात करें और भी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। इसको क्यों दिया जाता है इस अवार्ड को? To recognise achievements in music industries, ठीक है, संगीत उद्योग में उपलब्धियों को पहचानने के लिए ये दिया जाता है। इसके साथ कौन सी कंट्री इसको ऑफर करती है? तो अमेरिका यानी कि यू एस ए जो है इसको ऑफर करती है। ये इवेंट इस साल कब हुआ है फ्रेंड्स? तो ये चार फरवरी दो हज़ार चौबीस को ऑर्गेनाइज किया गया था। नेक्स्ट देखिए friends, first Grammy award ceremony कब हुई थी? ये हुई थी मई फोर्थ नाइनटीन फिफ्टी नाइन को। अगला पॉइंट है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, देखिए इंडिया का पहला ग्रैमी अवार्ड किसको दिया गया था? ये दिया गया था पंडित रविशंकर को, जो कि काफ़ी फेमस सितार प्लेयर हैं। तो अगर आप ऑलरेडी एग्जाम के प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप जानते हैं कि पंडित रविशंकर जो है ये सितार से रिलेटेड है और ऐसे एग्जाम में क्वेश्चंस देखे जाते हैं, राइट, कि पंडित रविशंकर ये किस इंस्ट्रूमेंट से रिलेटेड है, राइट। तो ये रिलेटेड है यहाँ पे सितार से, और इन्हें जो है इंडिया का पहला ग्रैमी अवार्ड दिया गया है। दो हज़ार चौबीस के एडिशन की बात की जाए फ्रेंड्स, तो ये इसका सिक्सटी सिक्स्थ एडिशन है। एडिशन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। मोस्ट नॉमिनेशंस किसके थे? थे ये एस जेड ए के, जो कि टोटल नाइन थे। और मोस्ट अवार्ड्स किसको दिए गए हैं? ये दिए गए हैं फोएब ब्रिजर्स, इनको फोर अवार्ड्स मिले हैं grammy awards में, राइट। चलिए आगे बढ़ेंगे फ्रेंड्स, और भी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को देखिए। Abundance in Millet written by P M Narendra Modi has been nominated for Grammy awards in best global music performance category. तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, पी एम नरेंद्र मोदी के लिखे गाने, कौन सा गाना है ये? अबंडेंस इन मिलेट, इसको जो है best global music performance category में ग्रैमी अवार्ड में नॉमिनेट किया गया था। और इस सॉन्ग को जो है फ्रेंड्स पी एम नरेंद्र मोदी ने किसके साथ मिलकर ये लिखा है? ये फाल्गुनी और गौरव शाह के साथ इन्होंने मिलकर लिखा था। अगला देखिएगा पॉइंट, तो फ्रेंड्स अब आता है आपका एम सी क्यू। ओके, तो यहाँ पे कुछ हम इंपॉर्टेंट एम सी क्यूज़ को सॉल्व करेंगे। पहला क्वेश्चन है कि Grammy Awards is award of excellence in which field. तो अभी हमने डिस्कस किया था फ्रेंड्स कि वर्ल्ड का म्यूजिक फील्ड में जो मोस्ट रिस्पेक्टेड यहाँ पे अवार्ड है ना, ये है ग्रैमी अवार्ड। तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी। अगला question, Grammy award is the best award in the field of music of which country. तो ग्रैमी अवार्ड कौन सा कंट्री प्रोवाइड करता है? ये प्रोवाइड करता है अमेरिका। राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स इस बार का यहाँ पे आंसर ऑप्शन नंबर ए। अगला question, when were the Grammy awards awarded for the first time. तो पहली बार जो है ग्रैमी अवार्ड कब दिए गए थे? ये भी मैंने आपको बताया कि फोर्थ मई नाइनटीन फिफ्टी नाइन को दिया गया था। और फ्रेंड्स इंडिया में सबसे पहला ग्रैमी अवार्ड किसको दिया गया है? ये दिया गया है पंडित रविशंकर जी को, जो कि एक सितार प्लेयर है, राइट। चलिए आगे बढ़ेंगे और आपका अगला क्वेश्चन है who awards the Grammy award. तो ग्रैमी अवार्ड कौन प्रदान करता है? इसको प्रदान करा जाता है the recording academy के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स आपका रहेगा which edition of Grammy Awards has been organised in two thousand twenty four. Very easy, काफ़ी बार हमने डिस्कस कर लिया फ्रेंड्स। यहाँ पे टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर का जो एडिशन था ना ग्रैमी अवार्ड्स का, ये था sixty six. Option number A इसका करेक्ट आंसर है। आपका अगला पॉइंट यहाँ पे क्वेश्चन है, by what name was Grammy award originally known. तो ग्रैमी अवार्ड का पहले कुछ और नाम था, आपको बताना ये क्या नाम था। इसका राइट आंसर है फ्रेंड्स यहाँ पे ग्रामोफोन अवार्ड। तो ग्रैमी अवार्ड्स का पहले पुराना नाम जो है ग्रामोफोन अवार्ड था। अगला question, who was the first Indian to win the Grammy awards. तो ये हमने अभी अभी डिस्कस किया, पंडित रविशंकर, जो कि काफ़ी फेमस सितार प्लेयर हैं, इन्हें नाइनटीन सिक्सटी एट में पहला ग्रैमी अवार्ड दिया गया था। अगला question, in which year was Ricky Kej awarded the Grammy award for the best new age album Winds of World. इसका राइट आंसर है friends option number A two thousand fifteen. तो इनको जो रिकी केज को जो है टू थाउजेंड फिफ्टीन में ग्रैमी अवार्ड से सम्मानित किया गया था। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन है who was awarded the Grammy award for best children's music album a colourful world in two thousand twenty two. तो फ्रेंड्स क्वेश्चन है कि दो हज़ार बाईस में सर्वश्रेष्ठ बच्चों का संगीत एल्बम एक रंगीन दुनिया के लिए ग्रैमी अवार्ड किसे प्रदान किया गया था? ये प्रदान किया गया था फ्रेंड्स फाल्गुनी शाह को। आगे बढ़ते हैं, अगला question, how many Grammy awards has A R Rahman won for Slumdog Millionaire. तो स्लम डॉग मिलियनेयर इसके लिए ए आर रहमान को जो है ना टोटल टू ग्रैमी अवार्ड्स मिले हैं। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे कब कब मिले हैं ये देख लीजिए, टू थाउजेंड एट में जो है इन्हें यह अवार्ड दिया गया था best compilation sound track album और best song written for visual media, ये दोनों अवार्ड्स इन्हें दिए गए थे। अगला question, which is the only Indian to have won the lifetime achievement award at Grammy Awards? Very important question. तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको बताना है किस एकमात्र भारतीय ने grammy awards में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड जीता है। करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी पंडित रविशंकर, जिन्हें दो हज़ार तेरह में यह अवार्ड दिया गया था। अगला क्वेश्चन रहेगा कि how many Indians have won the sixty six Grammy award two thousand twenty four. तो यहाँ पे इंडियंस कितने लोगों को इस साल का जो ग्रैमी अवार्ड है ये दिया गया है, तो ये दिया गया है यहाँ पे पांच लोगों को। कौन कौन है इनके बारे में अभी आगे डिस्कस करते हैं। देखिए यहाँ पे फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स यहाँ पे शक्ति एक फ्यूजन म्यूजिक ग्रुप है जिसमें आते हैं जाकिर हुसैन, इसके साथ सिंगर शंकर महादेवन, वायलिनिस्ट गणेश राजगोपालन और इसके साथ फ्रेंड्स परकशनिस्ट सेल्वा गणेश विनायकरम। तो इन चारों को दिया गया है यह अवार्ड दो हज़ार चौबीस में। ठीक है, किस कैटेगरी में दिया गया है, तो best global music album for this moment, इसके लिए ये दिया गया है। साथ में राकेश चौरसिया जो कि फ्लूटिस्ट हैं, इनको दो अवार्ड मिले हैं। ओके, अगला क्वेश्चन, तो देखिए फ्रेंड्स आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, who has won the award for outstanding flute playing in sixty six Grammy award. तो इसका राइट आंसर है option number B Rakesh Chaurasia. अगला question, who is the first Indian women to win the Grammy award. तो ग्रैमी अवार्ड जीतने वाली भारतीय पहली भारतीय महिला कौन थी? तो इसका राइट आंसर है friends option number B Tanvi Shah, जिन्हें दो हज़ार आठ में यह अवार्ड दिया गया है। अगला question, when was sixty six Grammy awards organised. तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे सिक्सटी सिक्स grammy awards यानी कि जो इस साल का एडिशन है ये कब ऑर्गेनाइज किया गया, डेट आपको बताना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे फेब्रुवरी फोर्थ संडे जो था, इस दिन जो है ग्रैमी अवार्ड्स को कंडक्ट किया गया। अगला question, where has sixty six Grammy awards organised. तो कहाँ पे ऑर्गेनाइज हुए? लॉस एंजलिस यू एस ए में इसको ऑर्गेनाइज किया गया। अगला क्वेश्चन है कि who has won the best global music album award at sixty six Grammy award. तो देखिए यहाँ पे friends best global music album इसका अवार्ड दिया गया है this moment शक्ति के लिए। तो अभी हमने डिस्कस किया ना, यहाँ पे चार लोगों को ये अवार्ड दिया गया है। एक बार और डिस्कस कर लेते हैं फ्रेंड्स। देखिए म्यूजिशियन शंकर महादेवन और जाकिर हुसैन, इनकी बैंड जो है शक्ति, इसको बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक एल्बम का अवार्ड दिया गया है फॉर this moment. ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे और आपका अगला क्वेश्चन रहेगा friends, who has won the best pop vocal album award at sixty six Grammy award. तो देखिए यहाँ पे आपको बताना है कि बेस्ट पॉप वोकल एल्बम ये किसने जीता है, ये जीता है टेलर स्विफ्ट ने मिड नाइट्स के लिए। चलिए अगला question, who has won the best country album award at sixty six Grammy award. तो बेस्ट कंट्री एल्बम ये जीता है फ्रेंड्स लैनी विल्सन ने बेल बॉटम कंट्री के लिए। अगला क्वेश्चन है, who has won the best pop solo performance at sixty six Grammy awards. तो यहाँ पे फ्रेंड्स यहाँ देखिए बेस्ट पॉप सोलो परफॉर्मेंस की बात की जाए, ये दिया गया है मिली साइरस को फ्लावर्स के लिए। अगला क्वेश्चन रहेगा फ्रेंड्स आपका यहाँ पे, who has won the producer of the year non classical award at sixty six Grammy award. Right answer is Jack Antonoff.
अगला क्वेश्चन देखिएगा, who has won the best comedy album award. तो फ्रेंड्स grammy awards में बेस्ट कॉमेडी एल्बम ये दिया गया है डेव चैपल को what is in a name इसके लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स, और आपका ये लास्ट क्वेश्चन है, which song has received the song of the year award at sixty six Grammy award. तो सॉन्ग ऑफ the year दिया गया है फ्रेंड्स यहाँ पे सिक्सटी सिक्स grammy awards में what was I made for के लिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये हो गए आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अब डिस्कस करेंगे हम फुल लिस्ट जो भी है सिक्सटी सिक्स grammy awards की। तो यहाँ पे देखिए सॉन्ग ऑफ the year ये दिया गया था बिली एलिश को what was I made for के लिए, ये फ्रॉम बार्बी है। नेक्स्ट रहेगा बेस्ट पॉप वोकल एल्बम, ये दिया गया है टेलर स्विफ्ट को मिडनाइट्स के लिए। Best R and B song दिया गया है एस जेड ए को स्नूज के लिए। नेक्स्ट है फ्रेंड्स बेस्ट कंट्री एल्बम, ये दिया गया है लेनी विल्सन को बेल बॉटम कंट्री के लिए। और अगला अवार्ड है यहाँ पे बेस्ट म्यूजिक अर्बन एल्बम, ये कैरोल जी को दिया गया है मनाना सेरा बोनिटो के लिए। चलिए आगे बढ़ेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे बेस्ट पॉप सोलो परफॉर्मेंस दिया गया था मिली साइरस को फ्लावर्स के लिए। Best progressive R and B album दिया गया है एस जेड ए को। Best R and B album ये परफॉर्मेंस के लिए दिया गया है कोको जोन्स को। बेस्ट फोक एल्बम दिया गया है जोनी मिशेल को न्यू पोर्ट के लिए। और प्रोड्यूसर ऑफ the year ये जो हमने डिस्कस किया था ये दिया गया है जैक एंटोनॉफ को। अगला अवार्ड यहाँ पे रहेगा फ्रेंड्स, देखिए song writer of the year non classical में दिया गया है थियोरन थॉमस को। नेक्स्ट है यहाँ पे best pop duo group performance के लिए S Z A featuring Phoebe Bridgers को दिया गया है घोस्ट इन the machine के लिए। बेस्ट डांस दिया गया है फ्रेंड्स स्क्रिलेक्स को, फ्रेड अगेन को और फ्लाउडन को। और यहाँ पे अगला रहेगा बेस्ट पॉप डांस रिकॉर्डिंग की बात करें तो ये दिया गया है काइली मिनोग को पदम पदम के लिए, राइट। चलिए अगला रहेगा यहाँ पे award best dance electronic music album के लिए दिया गया है फ्रेड अगेन को। और देखिए एक्चुअल लाइफ थ्री के लिए ये दिया गया है। अगला रहेगा यहाँ पे best traditional R and B performance, ये पी जे मॉर्टन और सुसान कैरोल को दिया गया है गुड मॉर्निंग के लिए। अगला है best R and B album Victoria Monet को दिया गया। बेस्ट रैप परफॉर्मेंस दिया गया है फ्रेंड्स किलर माइक को। ओके चलिए अगला रहेगा यहाँ पे बेस्ट मेलोडिक रैप परफॉर्मेंस, ये दिया गया है Lil Durk featuring J Cole. Best rap song दिया गया है Killer Mike featuring Andre three thousand, Future and Eryn Allen Kane को। किसके लिए? साइंटिस्ट एंड इंजीनियर्स के लिए। अगला अवार्ड यहाँ पे दिया गया है फ्रेंड्स बेस्ट रैप एल्बम का किलर माइक को माइकल के लिए, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे बेस्ट कंट्री सोलो परफॉर्मेंस दिया गया है क्रिस स्टेप स्टेपलेटन को। नेक्स्ट है बेस्ट कंट्री सॉन्ग दिया गया अगेन क्रिस स्टेपलेटन को। अगला अवार्ड यहाँ पे रहेगा friends best song written for visual media, ये बिली एलिश को दिया गया है what was I made for के लिए। और इसके साथ अगला रहेगा यहाँ पे बेस्ट कॉमेडी एल्बम, ये दिया गया है डेव शैपल को व्हाट्स इन अ नेम के लिए। बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक एल्बम ये हमारे यहाँ पे दिया गया है शंकर महादेवन को और जाकिर हुसैन को उनकी बैंड शक्ति को। और अगला रहेगा बेस्ट अफ्रीकन म्यूजिक परफॉर्मेंस, ये दिया गया है टाइला को। अगला अवार्ड देखिएगा, Best musical theatre album दिया गया Some Like It Hot. Best alternative music album दिया गया है बोगिनस को the record के लिए। बेस्ट ऑल्टरनेटिव म्यूजिक परफॉर्मेंस दिया गया है पैरामोर को this is why के लिए। और अगला है बेस्ट रॉक एल्बम पैरामोर को दिया गया। बेस्ट रॉक सॉन्ग दिया गया है बोइगनीस को, राइट। देखिए लास्ट स्लाइड फ्रेंड्स, यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे बाकी जो भी बच गए हैं। देखिए बेस्ट मेटल परफॉर्मेंस की बात की जाए तो ये दिया गया है मेटालिका को सेवेंटी टू सीजन्स के लिए। बेस्ट रॉक परफॉर्मेंस दिया गया बोइगजीनियस को not strong enough के लिए। और अगला रहेगा बेस्ट कंट्री डुओ की बात की जाए, ये दिया गया है यहाँ पे जैज बायरन को I remember everything के लिए। तो फ्रेंड्स ये हो गया पूरा list Grammy awards two thousand twenty four का। तो यहाँ पे हमने जो है स्टैटिक और जिसके साथ यहाँ पे जो करंट में फरवरी फोर्थ को जो अवार्ड दिया गया, इस सब को यहाँ पे अच्छे से डिस्कस कर लिया है। तो I hope आपको ये सब क्लियर है। अब आता है आपका टेस्ट क्वेश्चन, जिसका आंसर आपको हमें कमेंट करके देना है। पहला क्वेश्चन है who was the first Indian to win Grammy award. तो ग्रैमी पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय कौन थे, ये आप हमें बताएं। इसके साथ फ्रेंड्स आपका अगला क्वेश्चन है who has won the best global music album award at sixty six Grammy awards. तो बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक एल्बम ये किसको दिया गया है, ये भी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और साथ में फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहूँगी कि हमारी जो पेड पीडीएफ की वेबसाइट है ये लॉन्च हो गई है। ये है W W W dot Ravi books P D F dot com. यहाँ पे आपको Ravi Sir की जीके और current affairs की पीडीएफ इंग्लिश और हिंदी दोनों में मिल जाएगी। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे ये ई बुक्स आपको यहाँ पे इस वेबसाइट में अवेलेबल हैं। आपको current affairs जो ईयरली होता है टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री का, ये भी इस वेबसाइट में अवेलेबल किया गया है। और फ्रेंड्स हमारे मोबाइल एप्लीकेशन का नाम है Ravi study I Q G K. यहाँ पे जाके आप डेली क्विजेस को भी सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो ऑल राइट फ्रेंड्स, तो ये हमारा आज का लास्ट स्लाइड है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करिएगा। और वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए thank you, have a nice day.